नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका अपने jyotish सिखाने की श्रृंखला को जारी रखते हुए। आज हम चर्चा करेंगे गुरु और सूर्य की युति का प्रभाव सभी भावों में किस तरह का देखने को मिलेगा, यानी गुरु और सूर्य कुंडली में horoscope में एक साथ है, किस तरह के इफेक्ट आपको देखने को मिलेंगे। सरल तरीके से कम शब्दों में आपको बताने जा रहा हूं, वीडियो आपको आसानी से समझ में आ जाए तो देखो, आपको बताने जा रहा हूं कि सूर्य और गुरु की युति बहुत अच्छी मानी जाती है। अगर वो अच्छे भाव अच्छी राशि में है तो निश्चित से जातक को राज राजयोग जैसे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। वहीं सूर्य और गुरु की युति अगर त्रिक भाव में है, पाप ग्रहों से दृष्ट है, तो निश्चित रूप से आपको दुष्परिणाम भी देखने को मिल सकते हैं। तो सबसे पहले गुरु जो कि मान सम्मान, प्रतिष्ठा, यश, कीर्ति, संतान में पुत्र, विवाहिक जीवन, स्त्री के लिए और समृद्धि और धन का कारक माना जाता है। वहीं पे सूर्य राजा जैसी जिंदगी, पिता और साथ ही साथ जो है आत्मा, आत्मविश्वास, आत्मबल, प्रोग्रेस, तरक्की, लीडरशिप, लीडरशिप, लीडरशिप देता है, लीडरशिप देता है और शिखर पे जो ऊंचाइयां देखने को मिलती है राजा जैसी जिंदगी, वो सूर्य उसका कारक होता है। तो गुरु और सूर्य की युति अगर है तो निश्चित रूप से जातक सभी प्रकार का सुख, धन उच्च कोटि का, रुतबा उच्च कोटि का, सभी प्रकार का सुख प्राप्त करता है। बट उसकी कुछ कंडीशन बनते हैं, आओ चर्चा करते हैं। तो अगर सूर्य और गुरु की युति लगन में है तो निश्चित रूप से मान सम्मान, प्रतिष्ठा, यश, कीर्ति, धन, संतान युक्त और सभी प्रकार के सुख पाता है व्यक्ति। समझदार भी होगा, थोड़ी सी अभिमानी भी होगा। अगर यही सूर्य और गुरु अगर मेष राशि, कर्क राशि, सिंह राशि और धनु राशि में है तो निश्चित रूप से आप ये मान के चलिए राजयोग जैसे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। सूर्य और गुरु की युति, कोई भी युति का प्रभाव देखते हैं तो देखते हैं कि किसका अंश ज्यादा है। अगर सूर्य बल है तो सूर्य के कारक तत्व में ज्यादा वृद्धि देखने को मिलेगी। गुरु अगर बली है तो गुरु अपने कारक तत्व में ज्यादा वृद्धि करेगा। ये दोनों के बीच में डिग्री डिफरेंस जितना होगा उतना अच्छा प्रबल युति मानी जाएगी। पर सूर्य के नजदीक कोई ज्यादा आएगा, वैसे तो कोई युति दस से कम हो तो प्रबल युति मानी जाती है, पर सूर्य के नजदीक जाओगे तो वो ग्रह अस्त भी हो जाता है। तो सूर्य और गुरु की युति आठ से लेके अगर चौदह के बीच में ही है तो वही ज्यादा अच्छी। हालांकि आठ पे गुरु अस्त माने जाएंगे पर वो पूर्ण रूप से अस्त नहीं होंगे। तो सूर्य गुरु की अगर युति है तो निश्चित रूप में मान सम्मान, प्रतिष्ठा, गवर्नमेंट नौकरी, शिक्षा, न्याय के क्षेत्र में जातक बहुत अच्छा, उन्नति, धन संपन्न होता है जातक, और पुत्र के और पुत्र की दृष्टि से बहुत अच्छा, और निश्चित रूप से धन के क्षेत्र में, रोजगार के क्षेत्र में और खुशहाली के क्षेत्र में, समृद्धि के क्षेत्र में जातक को बहुत प्रसिद्धि प्राप्त होती है। अगर कुंडली के अंदर सूर्य और गुरु दूसरे भाव में है तो निश्चित रूप से व्यक्ति धनवान होता है। अच्छे कुटुंब में पैदा होने के बाद जातक प्रोग्रेस करता है, उसकी प्रारंभिक शिक्षा बहुत अच्छी होती है, धन का, कुटुंब का पूर्ण रूप से लाभ मिलता है। जातक के पास सेविंग बहुत अच्छी होती है, गोल्ड भी जातक के पास बहुत अच्छा देखा जाता है, अपनी वाणी से धन को छूने वाला और संतान युक्त भी जातक होता है। तीसरे भाव में पर यह सुख सूर्य गुरु की युति अगर मेष राशि, कर्क राशि, सिंह और धनु की है तो बहुत अच्छा। इसके विपरीत अगर ये जो युति है ये अगर मकर राशि में है, या फिर तुला राशि में है तो निश्चित रूप से आप व्यक्ति को धन का अभाव, कुटुंब के साथ मतभेद और निश्चित रूप से कहीं ना कहीं जातक को थोड़ा सा संघर्ष देखा जाता है और ऑब्स्टेकल्स प्राप्त करते हुए देखा गया है। सूर्य गुरु की युति तीसरे भाव में है और यही युति अगर अपनी मित्र राशि में है तो निश्चित रूप से जातक का मानसिक संतुलन अच्छा, जो तक जातक पढ़ाई के क्षेत्र में अच्छा, निश्चित रूप से न्याय के क्षेत्र में अच्छा, अपनी मेहनत लेखक क्षेत्र में अच्छा, छपाई के क्षेत्र में अच्छा और अपनी मानसिक संतुलन और अपनी मेहनत के बाद जिंदगी के अंदर सभी प्रकार का सुख जातक प्राप्त करता है। चतुर्थ भाव में अगर सूर्य गुरु है, यहाँ पे अगर तुला राशि के हैं तो हृदय रोग दे सकता है जातक को, बट अगर मेष राशि, कर्क राशि, सिंह और धनु तो सभी प्रकार का सुख धन संपन्ना कर लेते हैं जातक को। रोजगार के क्षेत्र में भाग्य की दृष्टि से, संतान की दृष्टि से और लाभ की दृष्टि से जातक को बहुत अच्छा देखा जाता है। निश्चित रूप से अगर मंगल की भी स्थिति बहुत अच्छी है तो भूमि भी बहुत ज्यादा जातक के पास देखी गई है। पंचम भाव में सूर्य और गुरु है और अगर मेष राशि, कर्क राशि, सिंह और धनु राशि के हैं तो निश्चित रूप से जातक को राजयोग जैसे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। पूर्ण जन्म के कर्मों का प्रभाव भी इस जन्म में देखा गया है जातक को, यानी उसके अच्छे कर्मों के जो फल थे वो इस जन्म में भी उसको देखने को मिलते हैं। संतान के बाद भी पूर्ण रूप से तरक्की होती है और पिता का सहयोग, गुरुजनों का सहयोग, पढ़ाई अच्छी, लाभ, रोजगार, धन की दृष्टि से बहुत अच्छा, संतान की दृष्टि से बहुत अच्छा। छठे भाव में सूर्य गुरु होंगे तो निश्चित रूप से सोना खोता है ऐसे जातक का, सोना गिरवी रखना पड़ता है, चोरी होती है, इस तरह की चीजें देखी जाती हैं। झूठा आरोप लगता है, पिता का पूर्ण रूप से लाभ नहीं, मान सम्मान में ठेस, संतान को लेकर चिंता, पिता को लेकर मतभेद और निश्चित रूप से पिता का पूर्ण रूप से लाभ नहीं, जिंदगी के अंदर ऑब्स्टेकल्स, गुप्त शत्रु, कोर्ट कचहरी, व्यय, खर्चा, हताश, निराश, शारीरिक और मानसिक रूप से परेशानी। सप्तम भाव में अगर सूर्य और गुरु हैं तो देखो गुरु यहाँ पे वैवाहिक जीवन को बैलेंस करेगा, सूर्य थोड़ा सा ईगो स्टिक बना देता है, विवाह के अंदर थोड़ी सी ईगो कट कट पटपट चलती रहती है, पर गुरु अगर बली है तो निश्चित रूप से कोई दिक्कत नहीं। वैवाहिक जीवन के बाद निश्चित रूप से तरक्की मिलेगी जातक को, सुख के और संतान के और वैवाहिक के और लाभ की दृष्टि से अच्छा। यही सूर्य गुरु अगर तुला राशि का है तो निश्चित रूप से खराब फल मिलेगा, यही अगर मकर राशि का है तो भी दिक्कत देखने को मिलती है वैवाहिक जीवन की दृष्टि से और साथ ही साथ रोजगार, इनकम और प्रोग्रेस के क्षेत्र से दिक्कत देखी गई है। वैवाहिक में भी, जीवन में भी अगर यहाँ पे तुला राशि का तो टूटने का योग बन जाता है। अष्टम भाव में अगर गुरु और सूर्य हो तो निश्चित रूप से जैसे मैंने बोला कि गोल्ड खोने का योग बनता है, लंबी बीमारी देखने का योग मिलता है, मानसिक शारीरिक हानि होती है, हार्ट से संबंधित, लीवर से संबंधित, मधुमेह से संबंधित जातक को दिक्कत होती है और परेशानियां जातक का पीछा नहीं छोड़ती, एक के बाद एक ऑब्स्टेकल्स देखने को मिली जाती है। हृदय, आंखें, लीवर, हड्डियां को लेकर जातक को परेशानी रहती है।
और सूर्य और बुध में अगर यहाँ सूर्य और गुरु यहाँ पे हो और सूर्य गुरु में से किसी की भी महादशा चले या गुरु में सूर्य का अंतर हो, सूर्य में गुरु का अंतर हो, तो निश्चित रूप से ऐसी दशा कटनी काटनी बहुत मुश्किल पड़ जाती है। भाग्य भाव में सूर्य गुरु हो तो निश्चित रूप से जातक को भाग्यशाली बना देते हैं, भाग्य का पूर्ण रूप से साथ मिलता है। जातक धर्म भी को पालने वाला होता है, पिता को मानने वाला होता है, गुरुजनों को मानने वाला होता है। ऐसे जातक के पास गोल्ड बहुत होता है, भाग्य पूर्ण रूप से साथ देता है जातक का। पहले भी जातक के पास अच्छी कुल में पैदा होने के बाद भी प्रोग्रेस करता है और उसके बाद भी जातक जिंदगी के अंदर अपने भाग्य के बदौलत सभी प्रकार का सुख प्राप्त करता है। धन संपन्न, संतान का संतान, अच्छी संतान, निश्चित रूप से पुत्र का योग बनेगा। रोजगार और क्षेत्र में, प्रोग्रेस के क्षेत्र में, मान सम्मान के क्षेत्र में बहुत अच्छा। दसम भाव में अगर सूर्य और गुरु हैं, देखिए बस ये जो युति है भाग्य भाव में भी तुला राशि की मकर राशि की न हो। दसवें भाव में अगर सूर्य और गुरु हैं, अगर मेष राशि के हैं, कर्क राशि, सिंह और धनु राशि, तो जातक को गवर्नमेंट नौकरी का योग बनेंगे न्याय के क्षेत्र में, और या फिर हम कह सकते हैं चिकित्सा के क्षेत्र में, या फिर जो है शिक्षा के क्षेत्र में, या फिर प्रशासनिक क्षेत्र में जातक को गवर्नमेंट नौकरी मिलती है। और समाज में मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा, उच्च कोटि का पद प्राप्त करता है व्यक्ति, सभी प्रकार का सुख प्राप्त करेगा, धन संपन्न और संतान संपन्न जातक को देखा गया है। एकादश भाव में सूर्य और गुरु की युति है तो यहाँ पे भी अच्छी मानी जाएगी। लाभ, हाँ, दसवें भाव में भी तुला राशि या मकर राशि के सूर्य और गुरु ना पड़े हों, अगर मेष, कर्क, सिंह और धनु के हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। एकादश भाव में सूर्य गुरु की युति है तो निश्चित रूप से जातक लाभ प्राप्त करता है और अपने मेहनत से लाभ प्राप्त करेगा। जिंदगी के अंदर सभी प्रकार की इच्छा, धन संपन्न, दो संतान के योग बनते हैं, दोनों ही पुत्र बनने के योग बनेंगे। साथ साथ जातक को सभी प्रकार का सुख प्राप्त होगा, भाग्य का पूर्ण रूप से साथ मिलेगा, समाज में मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा और धन के बाद लाभ कमाता है जातक। अपने नौकरी से या अपने बिजनेस से काफी लाभ कमाता है, क्योंकि ग्यारहवें भाव में सूर्य भी कारक माना जाता है, अच्छा माना जाता है, और गुरु भी। बारहवें भाव में, हाँ, बट ये मकर और तुला का ना हो, बारहवें भाव में सूर्य का गुरु किसी भी राशि का हो, और खासतौर से अगर ये तुला राशि का हो या मकर का हो, और किसी प्रकार से अगर शनि की दृष्टि और पड़ जाए तो जिंदगी बिल्कुल बेकार हो जाती है। मान सम्मान पर प्रतिष्ठा नहीं मिल पाती, झूठा आरोप लगता है, धन का अभाव होता है, पैतृक संपत्ति का नाश होता है। अगर मंगल भी खराब है तो पिता का पूर्ण रूप से लाभ नहीं मिलता, सब सुखों का नाश होता है, मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा और धन और कीर्ति, रोजगार, इन सब चीज़ों में हानि मिलती है। शनि से दृष्टि तो जेल के योग भी बनते हैं, कोर्ट कचहरी के भी योग बनते हैं। तो दोस्तों बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में मैंने बताया आपको कि सूर्य गुरु और गुरु की युति के प्रभाव। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। गुरु और गुरु और सूर्य अगर छः आठ बारह में हो तो ऐसे जातक को कभी सोना नहीं पहनना चाहिए, सोना ज़्यादा लेना नहीं चाहिए। तांबे के लोटे से सूर्य को जल दे। गुरु गुरु के लिए जो है चने की दाल का दान करें और गुरु सूर्य के बीज मंत्र करें। ऐसा करने से सूर्य और गुरु के दुष्परिणाम से बचा जा सकता है। धन्यवाद।